Hello students, welcome to JEEtPOINT. हम सब modulus डिस्कस कर रहे थे, आइए देखते हैं कुछ और टॉपिक्स इन modulus. देखिए अब हम करने वाले हैं Triangular Inequality in modulus, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है जेईई पॉइंट ऑफ व्यू से। स्पेशली अगर मैं JEE mains की बात करूँ या JEE advanced की बात करूँ, modulus पे अगर कोई क्वेश्चन अच्छा बनता है जो जेईई में आने लायक, तो इसी पे बेस्ड बनता है Triangular Inequality पे। और इसमें खास बात क्या है कि अगर क्वेश्चन Triangular Inequality पे होगा तो आप इसे ओरली भी कर सकते हैं विदाउट एनी ऑप्शन। ओके, तो देखते हैं होता क्या है Triangular Inequality. देखिए जैसा कि आपने स्मॉलर क्लासेस में, अगर मैं ज्यादा दूर नहीं जाऊँ तो अगर मैं आपसे बात करूँ नाइन्थ क्लास की, नाइन्थ क्लास में आपने नाइन्थ क्लास में आपने Triangular Inequality, आपने ट्रायंगल के बारे में पढ़ा था। एक ट्रायंगल में तीन साइड होती हैं, एक ट्रायंगल पहले ले लेते हैं अभी, ठीक है। मान लीजिए मैंने ले लिया एक right angle triangle, suppose I have taken a right angle triangle जिसमें कि परपेंडिकुलर थ्री, बेस फोर, हाइपोटेनस फाइव। मैंने एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया, ठीक है। आपको पता है ट्रायंगल में किसी भी दो साइड को अगर मैं चूज कर लेता हूं, किसी भी दो साइड का सम थर्ड साइड से ग्रेटर होता है, ये आपने पढ़ रखा है। और एक और चीज आपने पढ़ रखी है कि difference of any two side is always less than third side, ठीक है। तो एक एक करके हम बात करते हैं, पहले सम की बात करेंगे फिर डिफरेंस की, ठीक है। देखिए अगर मैं सम की बात करता हूं, देखिए मैंने जैसे कि ये ट्रायंगल ले लिया, इसको एबीसी कह लेता हूं, एबीसी। इसमें आप देख सकते हैं किसी भी दो साइड का अगर मैं सम करता हूं, सपोज मैं थ्री प्लस फोर कर रहा हूं, क्या आ रहा है सेवन, फाइव से ग्रेटर है, हाँ जी फाइव से ग्रेटर है, ठीक है। और साइड लीजिए, थ्री प्लस फाइव क्या आ रहा है एट, किससे ग्रेटर है, फोर से ग्रेटर है। अगर आप फोर प्लस फाइव कर दें क्या आ रहा है नाइन, नाइन किससे ग्रेटर है, थ्री से ग्रेटर है, ठीक है। आप देख सकते हैं जितनी पॉसिबिलिटीज हो सकती थी हमने सारी देख ली। तो सब, सभी केसेस में sum of any two side of a triangle is always greater than third side आ रहा है। तो मैं यहां पे लिख देता हूं sum of any two sides of a triangle is greater than third side, is greater than third side, ठीक है। देखिए आपके मन में चल रहा होगा कि ये सब मैं क्यों बता रहा हूं। देखिए जो हम करने वाले हैं Triangular Inequality उससे रिलेटेड ही है, नहीं तो मैं नहीं बताता, ठीक है। देखिए अब इसी को अगर हम थोड़ा सा एक्सपेंड करें, सपोज मैं मॉड के टर्म्स में बात करूं, इसमें तो हमने स्पेसिफिक साइड्स ले ली, ट्रायंगल की लेंथ ले ली स्पेसिफिक थ्री फोर एंड फाइव। पर जनरली कोई भी आपके पास ट्रायंगल है, सपोज अब एक ट्रायंगल लेते हैं, देखिए।
सपोज मैंने एक ट्रायंगल ले लिया, जनरली कुछ भी हो सकता है, राइट एंगल, इक्विलेटरल, स्केलन, कुछ भी, मैंने एक ट्रायंगल ले लिया, ठीक है, इसके बारे में कुछ भी मेंशन नहीं। सपोज ये जो ए बी साइड है इसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, I am representing it by vector A, okay, और ए सी साइड है इसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूं, suppose I am representing it by vector B, ठीक है। तो जैसा कि आपने फिजिक्स में वेक्टर्स में पढ़ा होगा, ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन पढ़ा था, तो ये ए सी जो साइड है, सॉरी बी सी साइड है, ये क्या रिप्रेजेंट करेगी, it will represent the resultant of these two, A and B. तो बी सी क्या होगा आपका, BC will be represented by this vector A plus B, इसी को कहते हैं ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन, ठीक है। तो अच्छा देखिए, अभी हमने, अभी हमने ट्रायंगल में देखा sum of any two side is always greater than third side. इसमें दो साइड ले लीजिए कोई से भी, साइड का क्या लेना है हमें, लेंथ, ये वेक्टर है तो मॉड ले लूंगा तो इसका लेंथ आ जाएगा, mod of A plus mod of B किससे ग्रेटर होना चाहिए, थर्ड साइड की लेंथ से। थर्ड साइड किसके इक्वल है, ए प्लस बी वेक्टर के। तो थर्ड साइड की लेंथ क्या आ जाएगी, mod of A plus B, ठीक है, ये होना चाहिए। अच्छा, आपके मन में चल रहा होगा कि लास्ट केस जो हमने लिया था उसमें तो थ्री फोर फाइव स्पेसिफिक ले लिया था। अब देखिए जैसा कि इस केस में मैंने लिया, अगर मान लीजिए, मान लीजिए, मान लीजिए ये दोनों वेक्टर्स अगर आपका ए और बी, ए और बी सेम सेम हो जाए, ठीक है, तो क्या होगा, देखिए लेफ्ट हैंड साइड में क्या हो जाएगा आपके पास, mod A plus mod A, right hand side में जो ये जो एक्सप्रेशन है इसको आप क्या लिख सकते हैं, ए प्लस ए, टू ए का मॉड, इधर भी टू ए आ गया, तो इस केस में तो इक्वल टू आ रहा है। तो आपको एक चेंज क्या करना पड़ेगा, देखिए ट्रायंगल में, ट्रायंगल में साइड्स फिक्स हैं, थ्री फोर फाइव ही रहेगा। अगर हम मॉड डिस्कस कर रहे हैं, मॉड में दोनों सेम हो सकते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव सब कुछ चल सकता है। इसमें एक चेंज क्या कर लिए आप, इसमें इक्वल टू लगा लो। जब ए और बी दोनों सेम होंगे तो ये इसके इक्वल भी हो सकता है और ग्रेटर तो होगा ही, अगर डिफरेंट है तो ग्रेटर होगा, ठीक है। तो यही आपकी Triangular Inequality में फर्स्ट इनइक्वालिटी यही वाली है। इसको सम से डिनोट किया, सम से आप देख सकते, कह सकते हैं कि it represents sum of any two side is always greater than third side, जैसे ट्रायंगल में था वैसा ही है, वैसा ही इसमें है। तो इसमें भी हम पर्टिकुलर केसेस देखेंगे कब ये इक्वल होता है और कब ग्रेटर होता है, ठीक है। देखते हैं, देखिए Triangular Inequality.
ठीक है, इसमें अगर मैं सम की बात करता हूं, देखिए sum of any two side, यहाँ पे सम है तो यहाँ पे अगर प्लस होगा तो sum of any two side is always, क्या लिखूंगा आप मैं, greater than equal third side. अगर ए और बी मान लीजिए ट्रायंगल की दो साइड है तो थर्ड साइड क्या होगी, ए प्लस बी। इसको, इसको आपने वेक्टर में करा होगा, ठीक है। अब देखिए इसमें कैसा सिंबल है, इनइक्वालिटी का ग्रेटर देन इक्वल टू का साइन है, तो हम स्पेसिफिक केस देखते हैं कब ये ग्रेटर होगा कब इक्वल टू होगा। देखिए तो या तो आपका mod of A plus mod of B mod of A plus B के इक्वल होगा, ठीक है, या फिर, या फिर आपका mod of A plus mod of B इससे ग्रेटर होगा। यही हो सकता है, दोनों चीजें एक साथ नहीं हो सकती। तो हम कंडीशन देखेंगे कि कब ये दोनों इसके इक्वल होते हैं, कब ग्रेटर होता है, ठीक है। तो एक एक करके देखते हैं। पहले इक्वल टू की अगर मैं बात करूं, देखिए इसको अगर मैं पिक करता हूं सपोज, देखिए mod of A plus mod of B mod of A plus B के इक्वल कब होगा। देखिए इसमें अगर मान लीजिए आपका ए पॉजिटिव है, बी पॉजिटिव है, एक केस देख लेते हैं। सपोज ए को आप एज्यूम कर लीजिए वन, बी को एज्यूम कर लीजिए टू, ठीक है। तो इस केस में आप देख सकते हैं लेफ्ट हैंड साइड अगर मैं देखूं तो वन का मॉड प्लस टू का मॉड क्या आया, ये आ जाएगा one plus two equal to three. Right hand side में क्या आ रहा है, वन प्लस टू का मॉड इक्वल टू थ्री। तो जब ए और बी पॉजिटिव थे, दोनों के दोनों पॉजिटिव थे, ये ट्रू हो रहा है, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, ए और बी दोनों को नेगेटिव एज्यूम कर लेता हूँ। जब ए और बी दोनों के दोनों आपके नेगेटिव है तब देखते हैं, मान लेते हैं कुछ ए को माइनस वन मान लिया मैंने, बी को मान लीजिए minus three. Left hand side देखिए क्या आएगा आपके पास, माइनस वन का मॉड प्लस माइनस थ्री का मॉड क्या आया आपके पास, one plus three four. Right hand side में क्या आया आपके पास, माइनस वन माइनस थ्री का mod that is same as minus four whole mod, इससे क्या आ जाएगा फोर। ओके, आप देख सकते हैं L H S equal to R H S आ गया। इस केस में भी दिस इक्वालिटी होल्ड्स। एक केस बच गया आपका, कौन सा केस, जिसमें कि ए पॉजिटिव हो बी नेगेटिव हो, या फिर बी पॉजिटिव हो ए नेगेटिव, या आप कह सकते हैं कि ए और बी का साइन अपोजिट हो। ओके, देखिए जब ए पॉजिटिव बी नेगेटिव, या फिर आप ले लीजिए ए नेगेटिव बी पॉजिटिव, इन दोनों में से एक केस डिस्कस करते हैं। इसके लिए जो रिजल्ट आएगा same, that will be same for that also. Okay, A अगर मैं पॉजिटिव लेना चाहता हूं, मान लीजिए ए को मैं ले लेता हूं सपोज ए टू बी ले लीजिए माइनस वन। ओके, इस केस में लेफ्ट हैंड साइड चेक करते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या आ जाएगा मेरा, लेफ्ट हैंड साइड में है मॉड ऑफ ए, तो इसको मैं लिख सकता हूँ टू का मॉड प्लस माइनस वन का मॉड, क्या आया two plus one equal to three. Right hand side में क्या है, mod of A plus B, ये किसके इक्वल होगा, देखिए ए क्या लिया था मैंने माइनस वन, बी क्या लिया था टू, इस पूरे का मॉड क्या आ जाएगा टू माइनस वन, वन का मॉड इक्वल टू वन, यहाँ पे क्या आ रहा था थ्री, राइट हैंड साइड में क्या आया वन, इसके इक्वल है नहीं, तो इस वाले केस के लिए ये रिजल्ट ट्रू नहीं होगा। ठीक है, तो आपने क्या ऑब्जर्व किया, देखिए ये इक्वालिटी कब होल्ड करेगी, जब ए और बी दोनों पॉजिटिव थे, जब ए और बी दोनों नेगेटिव थे तब ट्रू हो रहा था, जब ए और बी, ए और बी का साइन अपोजिट था तब ट्रू नहीं हो रहा था। और इन दोनों केस में जिसके लिए ये इक्वालिटी होल्ड कर रही थी, इस दोनों केसेस में सिमिलरिटी है कुछ, हाँ है सिमिलरिटी। आप कह सकते हैं देखिए इसमें दोनों पॉजिटिव है, इसमें दोनों नेगेटिव है। आप कह सकते हैं इन दोनों केसेस को, इन दोनों केसेस को अगर आप, आप सिंगल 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 में कन्वर्ट करें तो आप कह सकते हैं कि ए और बी जब सेम साइन के होंगे तब, तब ये इक्वालिटी होल्ड करेगी, and when A and B are of opposite sign then this equality will not hold. Okay, तो देखिए mod of A plus mod of B equal to mod of A plus B. ठीक है, ये कब होगा, इफ ए और बी दोनों सेम साइन के हो। अगर इसको मैं मैथमेटिकली लिखना चाहूं तो क्या कह सकता हूं मैं, अगर ए और बी दोनों के दोनों सेम साइन के हैं तो इन दोनों का प्रोडक्ट क्या होना चाहिए, पॉजिटिव। ठीक है, और अगर इन दोनों में से कोई एक भी जीरो हो गया तो प्रोडक्ट जीरो हो जाएगा, तो यहाँ पे कर देता हूं मैं इक्वल टू जीरो ऑल्सो। ठीक है, फर्स्ट और सेकंड वाला जो केस था mod of A plus mod of B, mod of A plus B से ग्रेटर कब होगा, जब ये दोनों अपोजिट साइन के होते हैं ए और बी, तब ये ग्रेटर होता है। देखिए जैसा कि आपने लास्ट केस में देखा था, ए को जब आपने माइनस वन लिया था, बी को टू लिया था, लेफ्ट हैंड साइड क्या आ रहा था आपका थ्री, राइट हैंड साइड में क्या आ रहा था आपका वन। आप देख सकते हैं clearly three is greater than one. तो when A and B are of opposite sign then this equality, then this inequality holds. ठीक है, तो Triangular Inequality में अभी तक हमने क्या किया, sum of any two side is always greater than equal to third side. Equal to कब होगा, जब a into b greater than equal to zero, या आप बोलें कि a और b both are of same sign. Okay, a and b are of same sign.
Okay, और अपोजिट कब होगा? अपोजिट कब होगा? सॉरी, ये इन दोनों का सम थर्ड साइड से ग्रेटर कब होगा? जब ए और बी का साइन अपोजिट हो। या आप यहाँ पे लिख सकते हैं A and B are of opposite sign. Okay, ये तो हमने सम के लिए डिस्कस किया। बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम कंडीशंस जो दूसरी वाली इनइक्वालिटी है जिसमें कि difference of any two side is always less than third side, बिल्कुल सेम कंडीशंस डिफरेंस के लिए भी होल्ड करते हैं। ठीक है, तो डिफरेंस पे जाने से पहले कुछ क्वेश्चंस लेते हैं इस इनइक्वालिटी पे based. Okay, so let's see. Suppose मान लीजिए आपको दे रखा है, वेट, मान लीजिए आपको दे रखा है suppose mod of x plus one, okay, plus mod of x minus three, ठीक है, and it is given out to be equal to, equal to right hand side में देखिए मैं क्या लिखता हूं, टू एक्स माइनस टू, ठीक है। देखिए इस, अगर आप इस इक्वेशन को क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे तो आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में जो मॉड है उसमें जो टर्म देखिए, एक्सप्रेशन देखिए, लीनियर एक्सप्रेशन कैसा है, टू एक्स माइनस टू है। इस टू एक्स माइनस टू को मैं क्या लिख सकता हूँ, two x minus two, बस I can write as sum of these two expressions लिख सकता हूं, ठीक है। और आप देख सकते हैं, और आपको पता है अभी हमने जस्ट डिस्कस किया, mod of a plus mod of b equal to mod of a plus b कब होता है, जब ए और बी दोनों के दोनों सेम साइन के हों, या आप कह सकते हैं a dot b greater than equal to zero. Okay, तो इसमें अप्लाई करते हैं सेम चीज, इसमें ए क्या है, ए है आपका क्या, एक्स प्लस वन, बी क्या है आपका, एक्स माइनस थ्री। ये इक्वालिटी कब होल्ड करेगी, जब a into b greater than equal to zero हो। तो यहां से कर लेते हैं, देखिए x plus one into x minus three should be greater than equal to zero, ठीक है। अब देखिए ये आपके पास क्या है, ये आपके पास एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, और आपको पता है क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन कहाँ पॉजिटिव होता है, आउटसाइड द रूट्स। इसके दो रूट्स क्या आ जाएंगे, वन एंड थ्री। ओके, आपको x की वो वैल्यूज चाहिए जिसके लिए ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन पॉजिटिव हो जाए या फिर इक्वल टू जीरो। क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन कहाँ पॉजिटिव होता है, आउटसाइड द रूट्स।
जब भी आपका x 3 से ग्रेटर होगा या फिर 1 से लेस होगा तब ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन पॉजिटिव होगा और 1 और 3 पे क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की वैल्यू 0 होगी and between 1 and 3 it will give negative value. ठीक है, आपको क्या चाहिए? पॉजिटिव वैल्यू। तो यहाँ से क्या आंसर आ जाएगा आपका? When x will belong from minus infinity to 1, closed at 1, union 3 to infinity, यही आपका आंसर आ जाएगा इस, इस क्वेश्चन का। और, और अगर मैं JEEmains या एडवांस की बात करूं, modulus पे कोई क्वेश्चन आने लायक है तो इसी से आता है, और ऐसा कोई क्वेश्चन आया तो आप without pen and paper orally कर सकते हैं। ये तो मैं आपको बता रहा हूँ, फर्स्ट क्वेश्चन था, ये चीज आप माइंड में कर सकते हैं। Okay, so let's move on to, let's move on, let's, let's discuss one more question. देखिए, सपोज, सपोज आपके पास कोई क्वेश्चन, मान लीजिए आपको दे रखा है, suppose x plus one mod plus x minus three का मॉड, ठीक है, ग्रेटर देन, अच्छा बिल्कुल सेम हो जाएगा, एग्जैक्टली सेम हो जाएगा क्वेश्चन, तो इसको 2 कर लेते हैं, ठीक, थोड़ा सा डिफरेंस डिफरेंट करते हैं। इज ग्रेटर देन, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ three x, okay, and minus two, okay, इसमें क्या है, ग्रेटर का साइन है, तो इससे पहले हमने क्वेश्चन करा उसमें इक्वालिटी थी, ठीक है। आप देख सकते हैं ये जो राइट हैंड साइड में आपके मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन दे रखा है ये क्या है, इन दोनों का सम, इसका और इसका सम देख सकते हैं आप। थ्री एक्स माइनस टू को मैं क्या लिख सकता हूं, I can write three x minus two as x plus one plus two x minus three plus two x minus three. इसको मैं क्या लिख सकता हूं, थ्री एक्स माइनस टू, ओके। अब आपको पता ही है mod of a plus mod of b, mod of a plus b से ग्रेटर कब होता है, जब ए और बी दोनों के दोनों अपोजिट साइन के हों तब ऐसा होता है, ठीक है। If and only if a into b is less than 0। देखिए इसमें ए क्या है, x प्लस वन, बी क्या है आपका टू एक्स माइनस थ्री। ये कब ट्रू होगा, जब आपका x प्लस वन और टू एक्स माइनस थ्री का प्रोडक्ट नेगेटिव आएगा, ठीक है। तो ये देख सकते हैं आप एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, इसके रूट्स क्या है, इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के रूट्स क्या है आपके पास, minus one and three by two.
Okay, और आपको पता ही है क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन कब नेगेटिव होता है, बिटवीन द रूट्स। ठीक है, तो जब भी आपका x माइनस वन और थ्री बाई टू के बीच में होगा तब इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की वैल्यू नेगेटिव आएगी, और जब आपका x थ्री बाई टू से ग्रेटर हो या माइनस वन से छोटा हो तब ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की वैल्यू पॉजिटिव होगी। तो इस केस में आप क्या कहेंगे, your x, when your x will belong from minus one to three by two open interval, then this inequality will hold. Okay, I hope आपको समझ में आया होगा। ये तो हमने सम के लिए किया, बिल्कुल सेम कंडीशंस हैं। जब हम difference of any two side is always less than third side करेंगे, कंडीशंस बिल्कुल सेम है। थोड़ा सा मैं बता देता हूं, जब हम डिफरेंस लेंगे तो थर्ड साइड आएगी क्या। देखिए देखिए सपोज, आ, एक ट्रायंगल लेते हैं। मैंने जो स्टार्टिंग में ट्रायंगल लिया था that was this A B C. Okay, इसमें सपोज अगर मैं ए बी को ए वेक्टर से डिनोट करता हूं, suppose I am denoting A B by A vector and suppose A C by B vector, तो ये जो बी सी वेक्टर है it will be the resultant of this two vectors A B and A C. और ये किसके इक्वल होगा, जैसा कि आपने ट्रायंगल लॉ ऑफ एडिशन में पढ़ा होगा, ये vector B C, B C vector जो होगा that is A plus B. ठीक है, और आपको क्या चाहिए क्वेश्चन में, आपको चाहिए डिफरेंस में क्या होता है, mod of A minus mod of B is less than equal to, अभी लेस ही रहने देते हैं, less than mod of A minus B. ठीक है, जब आप डिफरेंस लेते हैं तो थर्ड साइड आपकी ए माइनस बी के इक्वल होती है। ये मैं शो करके दिखाता हूं। देखिए इसमें क्या चाहिए आपको, ए तो ले लिया आपने, बी के साथ क्या है, नेगेटिव साइन है, तो मैं क्या करूंगा, A B as it is रहने दीजिए, बी वेक्टर जो है इसका साइन अगर आप टूवर्ड्स, टूवर्ड्स डाउन जाएं तो ये, तो ये पॉजिटिव साइन है, बी है। अगर आप ऊपर चले जाएं, इसका साइन चेंज कर दें, डायरेक्शन चेंज कर दें इस वेक्टर का, तो that will be same as minus B vector. Okay, तो मैं बी को यहां बना लेता हूं। ठीक है, ये पॉइंट कौन सा था, सी, तो ए सी को मैंने ऐसा बना लिया, इसका डायरेक्शन मैंने रिवर्स कर दिया, तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, माइनस बी वेक्टर के। ए बी को सेम रहने दीजिए, ए वेक्टर। तो in this case, in this case ये जो थर्ड साइड है ट्रायंगल की, that is represented by B C, ये क्या हो जाएगी, इसको इधर कर लीजिए, थर्ड साइड बी सी क्या होगी, इन दोनों का रिजल्टेंट होगा, रिजल्टेंट किसका, ए और माइनस बी का। तो इस केस में मैं कह सकता हूं थर्ड साइड क्या आई आपके पास, ए माइनस बी। आप क्लियरली देख सकते हैं, जब आप डिफरेंस लेंगे तो थर्ड साइड क्या आ रही है आपकी, ए माइनस बी। जब आप दो साइड का सम कर रहे हैं तो थर्ड साइड क्या आ रही है आपकी, ए प्लस बी। ओके, इसीलिए मैंने यहाँ पे a minus B लिखा। ओके, एक और चीज, जैसा कि हमने सम में किया था, देखिए इसमें भी अगर ये दोनों साइड सेम हो गई, अगर a equal to be हो गया तो ये जीरो के इक्वल आ जाएगा, तो यहाँ पे इक्वल टू लगा देते हैं। ठीक है, अब इसमें भी फर्दर अगेन दो कंडीशंस होंगी, कब ये इक्वल हो कब लेस हो। इसको भी दो पार्ट में ब्रेक कर लेते हैं। देखिए mod of a minus mod of b equal to mod of a minus b, ऐसा कब होगा? जब ए और बी दोनों के दोनों सेम साइन के हों, जैसा कि हमने सम में डिस्कस किया था। इसको मैं प्रूफ करके नहीं दिखा रहा, आप अपने आप ट्राई कर लीजिएगा, बहुत सिंपल है, exactly same as we did with the sum. ठीक है, और ये लेस कब होगा? Mod of a minus mod of b is less than mod of a minus b. ये कब होगा? जब इन दोनों, इन दोनों साइड्स का, सॉरी ए और बी का साइन अपोजिट हो, या आप कह सकते हैं a dot b is less than zero. Okay, तो देखिए इस पे भी हम एक, एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। खाली देखिए डिफरेंस क्या होगा, खाली यहाँ पे नेगेटिव साइन आएगा और इक्वल टू या फिर लेस देन। एक क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं इस पे भी। देखिए सपोज आपको दे रखा है mod of x plus four, इसको टू कर लीजिए, two into mod of x plus four minus mod of x plus three equal to equal to, मान लीजिए यहाँ पे आपको दे रखा है x प्लस वन का मॉड। ठीक है, अब आप देख सकते हैं अगर आप इस इक्वेशन में राइट हैंड साइड को आप अगर क्लोजली ऑब्जर्व करेंगे तो आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में जो एक्सप्रेशन है x प्लस वन, यहाँ पे कैसा साइन है, नेगेटिव का। तो Triangular Inequality में क्या होता है, राइट हैंड साइड में जो एक्सप्रेशन होता है इन दोनों का डिफरेंस होता है। देख सकते हैं डिफरेंस है कि नहीं। X प्लस वन को अगर मैं लिखना चाहूं, x प्लस वन को मैं लिख सकता हूं two x plus four minus x minus three, यहां से क्या आ गया, x प्लस वन आ गया। अब आपको पता ही है, जस्ट अभी हमने, हमने डिस्कस किया था mod of a minus mod of b equal to mod of a minus b कब होता है, जब ए और बी दोनों के दोनों आपके सेम साइन के हों। ठीक है, यहां से देख सकते हैं आप ए क्या है आपका two x plus four, b क्या है एक्स प्लस थ्री। ये इनइक्वालिटी, ये, ये इक्वालिटी कब होल्ड करेगी, two x plus four into x plus three, जब आपका इन दोनों का product greater than equal to zero होगा, then this equality will hold true. ठीक है, ये क्या है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन कहाँ पॉजिटिव होता है, आउटसाइड द रूट्स। इसके रूट्स क्या हैं देखिए आप देख सकते हैं x equal to minus three and x equal to यहाँ पे माइनस टू ले लीजिए। ठीक है, तो जब भी आपका x माइनस टू से बड़ा होगा और माइनस थ्री से छोटा होगा तब ये quadratic equation positive, positive value देगा, इस, इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की वैल्यू पॉजिटिव होगी। और इक्वल टू जीरो कब होगा, माइनस थ्री और माइनस टू पे, और माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन इसकी वैल्यू नेगेटिव आएगी। ठीक है, हमें क्या चाहिए, we want only those values of x for which this quadratic expression is positive और इक्वल टू जीरो। तो आप क्या कहेंगे, जब भी आपका x, when your x will belong from minus infinity to minus three union, union minus two to infinity, तब ये इक्वालिटी आपकी होल्ड करेगी। तो सिंपल है। अच्छा, इसी केस में सेम क्वेश्चन में अगर आपको ऐसा दे दिया जाए, दिस लेस देन का साइन दे दिया जाए, mod of x plus one, two x plus four का whole mod minus mod of x plus three less than mod of x plus one, अगर ऐसा दे दिया जाए तो ऐसा कब होता है, जब दोनों के दोनों अपोजिट साइन के होते हैं। तो इस केस में क्या करेंगे आप, a into b less than zero, less than zero कब होगा, माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में। इस केस में क्या सॉल्यूशन आएगा आपका, जब आपका x माइनस थ्री और माइनस टू के बीच में लाई करेगा तब this inequality will hold true, और जब आपका x आउटसाइड द रूट होगा then this equality will hold true. Okay, so this was all about triangular inequality in modulus. Okay, आपके मन में चल रहा होगा कि ये जो राइट हैंड साइड में अभी तक हमने जितने भी क्वेश्चंस करे Triangular Inequality में, राइट हैंड साइड में जो भी एक्सप्रेशन था उसमें या तो सम या डिफरेंस अवेलेबल था, लेफ्ट हैंड साइड में जो दो मॉड के टर्म्स थे, अगर सम या डिफरेंस राइट हैंड साइड में अवेलेबल ना हो तब आप कैसे करेंगे क्वेश्चन। देखिए, अगर यहाँ पे सम या डिफरेंस अवेलेबल नहीं हो तो हम दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो बिल्कुल बेसिक से या फिर ग्राफिकली भी आप कर सकते हैं। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप या तो ग्राफिकली करिए या ऑप्शंस के थ्रू करिए। एग्जाम में बिल्कुल बेसिक से क्वेश्चन नहीं करना है। एक क्वेश्चन मैं लेता हूं जिसमें बिल्कुल हम बेसिक से करेंगे। Let's see, let's take one question. देखिए, जैसा कि ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है, mod of x minus one plus mod of x minus two less than equal to four, या पहले एक क्वेश्चन लेते हैं जिसमें इक्वल टू है, फिर इनइक्वालिटी भी डिस्कस करेंगे। देखिए, सपोज आपको क्वेश्चन, ये क्वेश्चन है सपोज आपके पास, मैं आपको दे रखा है mod of x plus one plus mod of x minus two equal to four. आप देख सकते हैं ये जो राइट हैंड साइड में फोर है ये इन दोनों के सम के इक्वल भी नहीं है, ना ही इन दोनों के डिफरेंस के इक्वल है। तो ऐसे क्वेश्चंस को हम कैसे करते हैं, देखिए ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए सबसे पहले आप जितने भी एक्सप्रेशन है मॉड वाले उन सबको अगर आप जीरो के इक्वल रखेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, यहाँ से आ जाएगा x equal to minus one, यहाँ से आ जाएगा एक्स इक्वल टू टू। तो दो पॉइंट आपके पास आ गए, x equal to minus one and x equal to two. अब ये दोनों पॉइंट्स इस नंबर लाइन को तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। ओके, वन टू थ्री। अब मैं क्या करूँगा, एक एक, एक पार्ट में सेपरेटली लूँगा। सपोज सबसे पहले मैं लूँगा x belongs to first region, x belongs to second region and x belongs to third region. Suppose मान लीजिए आपका x अगर केस वन लेता हूँ मैं, x जब आपका फर्स्ट रीजन से बिलोंग कर रहा है, फर्स्ट रीजन कहाँ तक होगा, माइनस वन तक, तो मैं ले लेता हूँ जब आपका x माइनस इन्फिनिटी और माइनस वन के बीच में होगा। अब देखते हैं ये इक्वेशन कैसे दिखती है। सपोज जब आपका x माइनस वन से छोटा होगा, माइनस वन से छोटी कोई वैल्यू ले लीजिए x की, suppose x equal to minus two मैंने ले लिया। अगर मैं x equal to minus two लेता हूँ, देखिए एल एच एस में क्या है मेरे पास, एल एच एस में मेरे पास है mod of x plus one minus two plus one, ये क्या आ रहा है मॉड, मॉड के अंदर नेगेटिव वैल्यू आ रही है। सेकंड वाला जो मॉड है इसमें भी नेगेटिव वैल्यू आ रही है। ये आप कह सकते हैं जब भी x आपका माइनस वन से छोटा होगा या फर्स्ट रीजन से बिलोंग करेगा तो ये दोनों के दोनों मॉड नेगेटिव साइन के साथ ओपन होंगे। और जैसा कि हमने modulus में इनइक्वालिटीज करते समय करा था, मॉड के अंदर जो भी एक्सप्रेशन है जब नेगेटिव होता है तो मॉड को एज इट इज रहने दीजिए, जो कांस्टेंट टर्म है उसके साथ नेगेटिव ले लीजिए। तो इसमें हम क्या करेंगे, जब भी आपका x माइनस वन से लेस होगा, दोनों मॉड के अंदर जो टर्म्स हैं नेगेटिव आ रहे हैं, तो इन दोनों को हम एज इट इज रहने देते हैं। तो इक्वेशन क्या आएगी आपके पास, x plus one plus x minus two equal to, ये कांस्टेंट टर्म है इसके साथ नेगेटिव ले लीजिए। देखिए मैंने नेगेटिव इसके साथ क्यों लिया, क्योंकि दोनों expression with negative sign open हो रहे थे, इस वजह से मैंने माइनस फोर लिखा। अगर एक पॉजिटिव होता एक नेगेटिव होता तब मैं ऐसा नहीं करता, ठीक है, टाइम बचाइए। इसके बाद नॉर्मल आप सॉल्व कर लीजिए, यहाँ से क्या आ जाएगा टू एक्स, उधर जाएगा, इधर से क्या आ जाएगा माइनस वन, माइनस वन उधर जाएगा तो माइनस थ्री आ जाएगा। यहाँ से एक्स क्या आ गया आपका माइनस थ्री बाई टू। आप देख सकते हैं माइनस थ्री बाई टू जो है माइनस वन से, माइनस वन से छोटा है, ये इस रेंज में लाई कर रहा है, तो इस पार्ट से सॉल्यूशन क्या आ गया x equal to minus three by two, ये आपका एक सॉल्यूशन हो गया। सेकंड रीजन से अगर मैं एक्स लेता हूँ, केस टू, देखिए नेक्स्ट पेज में करते हैं, देखिए केस टू, जब आपका x, एक मिनट, इसमें पॉइंट्स थे आपके माइनस वन से टू के बीच में, जब आपका x माइनस वन से टू के बीच में लाई कर रहा है, केस फर्स्ट हमने क्या लिया था, जब आपका x जो है माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में लाई कर रहा था, इस केस में आपका सॉल्यूशन आ रहा था x equal to minus three by two, okay. अब देखिए इस वाले केस में, फर्स्ट केस में और सेकंड केस में आपके मन में चल रहा होगा कि मैंने यहाँ पे इक्वल टू लिया, यहाँ पे इसको ओपन कर दिया, ऐसा क्यों? देखिए यहाँ पे भी आप, यहाँ पे अगर आप क्लोज इंटरवल लेते हैं तो यहाँ आपको ओपन लेना पड़ेगा। कोई भी पॉइंट आप एक ही बार इंक्लूड करेंगे, दो बार इंक्लूड नहीं कर सकते, okay. It's upon you whether you take here closed और here open, okay. बात एक ही बार करेंगे आप। जब भी आपका x माइनस वन और टू के बीच में होगा, जो हमारे पास क्वेश्चन था, एक बार क्वेश्चन देख लेते हैं, mod of x plus one plus mod of x minus two.
ये था आपके पास ओरिजिनल क्वेश्चन, ठीक है। देखिए x इस इंटरवल में कोई एक वैल्यू लेते हैं x की, suppose x equal to zero, x equal to zero पे देखते हैं ये मॉड, ये पहला वाला मॉड है, ये it is opening with positive sign, इसके अंदर पॉजिटिव आ रहा है। सेकंड वाला मॉड जीरो माइनस टू, यहाँ पे नेगेटिव वैल्यू आ रही है। तो देखिए, तो जब भी आप, जब भी x आपका माइनस वन और टू के बीच में होगा, पहला मॉड से क्या आएगा आपके पास, mod of x plus one, it will be equal to x plus one only, क्योंकि x प्लस वन आपका पॉजिटिव हो रहा है और x माइनस टू नेगेटिव हो रहा है, जिसको हम नेगेटिव साइन के साथ लेंगे, तो प्लस मैं लिख देता हूँ two minus x equal to four. यहाँ से देखिए x x कट गया। अब एक चीज बताइए मुझे, वन प्लस टू कितना होता है, थ्री, और थ्री फोर के इक्वल होता है कभी नहीं, ठीक है। तो इस पार्ट से सॉल्यूशन क्या आ जाएगा, x belongs to five, okay. मान लीजिए इसी केस में अगर आपको यहाँ पे थ्री इक्वल टू थ्री आ जाता तो इस पार्ट का सॉल्यूशन पता है क्या हो जाता, उस केस में ये सॉल्यूशन आ जाता, ठीक है। सेकंड पार्ट से क्या सॉल्यूशन आया, x बिलोंग्स टू पाई। अब लास्ट पार्ट देखते हैं, केस थ्री, केस थ्री जिसमें कि x आपका, x आपका टू से ग्रेटर हो, इंक्लूडिंग टू। देखिए जब भी आपका x टू से ग्रेटर होगा, पहला वाला मॉड देखिए x प्लस वन है, x दो से बड़ा है तो ये पॉजिटिव ही होगा। सेकंड वाला मॉड देखिए ये भी पॉजिटिव होगा, x इक्वल टू थ्री ले लीजिए, रख के देख लीजिए आप, x इक्वल टू थ्री अगर आप पुट करते हैं, फर्स्ट मॉड से क्या आएगा, three plus one four, second mod से क्या आ जाएगा, थ्री माइनस टू वन, ठीक है। दोनों के दोनों एक्सप्रेशंस मॉड के अंदर आपको दिख सकते हैं, पॉजिटिव है। तो थर्ड केस में ये दोनों के दोनों मॉड पॉजिटिव साइन के साथ ओपन होंगे, मतलब as it is mod of x plus one क्या आ जाएगा आपके पास, x प्लस वन के इक्वल, और mod of x minus two किसके इक्वल आ जाएगा, x माइनस टू के इक्वल, और this whole will be equal to four. यहां से आप देख सकते हैं क्या आया आपके पास, टू एक्स इक्वल टू फाइव आ रहा है, तो x इक्वल टू क्या आया आपके पास, फाइव बाई टू। और आपने x कहाँ से एज्यूम किया था, x was lying, lying, x was greater than two, तो फाइव बाई टू टू से ग्रेटर है, हाँ ग्रेटर है। तो इसका अगर मैं फाइनल सॉल्यूशन की बात करता हूं तो क्या आएगा, five by two and minus three by two are the solutions. Okay, तो x equal to five by two and minus three by two, these are the only two solutions of this inequality, this equality. ठीक है, आप देख सकते हैं इसमें पुट करके, अगर आप यहाँ पे फाइव बाई टू रखते हैं, फाइव बाई टू प्लस वन क्या आ जाएगा, सेवन बाई टू। यहाँ पे आप फाइव बाई टू माइनस टू करते हैं तो one by two, seven by two plus one by two four आ रहा है, सेटिस्फाई कर रहा है। सिमिलरली अगर आप माइनस थ्री बाई टू रखते हैं तब भी सेटिस्फाई करेगा। तो इस इक्वेशन के दो सॉल्यूशन क्या आ रहे हैं आपके पास, five by two and minus three by two are the only solutions of this equation. Okay, अच्छा सिमिलरली, सिमिलरली अगर यहाँ पे तो मैंने इक्वालिटी ली, अगर यहाँ पे मैं इक्वालिटी की जगह, इक्वालिटी की जगह इनइक्वालिटी लेता हूँ, सपोज।
Mod of x plus two plus mod of x minus two less than equal to four होता तो इसमें भी कुछ नहीं करते आप, खाली ये मॉड तो आपको पता ही है कैसे ओपन होता है, खाली इक्वल टू की जगह इनइक्वालिटी का साइन आ जाता। जब इनइक्वालिटी का साइन आ जाएगा तो सॉल्यूशन जो होगा आपका वो एक पॉइंट ना होके इंटरवल के फॉर्म में आएगा, ठीक है। देख लेते हैं, देखिए इस केस में जैसा कि पॉइंट्स तो वही रहेंगे आपके पास, माइनस वन एंड टू, ये फर्स्ट रीजन, ये सेकंड रीजन, ये थर्ड रीजन। जब आपका x, जब आपका x माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में लाई करेगा, ठीक है, क्योंकि दोनों के दोनों मॉड के एक्सप्रेशंस नेगेटिव साइन के साथ ओपन हो रहे हैं, तो यहाँ पे क्या करिए आप, इसको आप लिख सकते हैं minus of one plus x, ठीक है, and minus of x minus two less than equal to four. देखिए इस केस में अगर आप वहाँ पे फोर के साथ नेगेटिव लगाएँगे, क्योंकि ये पूरा नेगेटिव है, माइनस से अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो जाएगा, इसलिए मैंने इनको एज इट इज रखा। जैसा, जैसा mod of x plus one किसके इक्वल होगा, minus of, minus of x plus one के, क्योंकि एक्स प्लस वन नेगेटिव आएगा जब एक्स आपका माइनस वन से छोटा हो। इस केस में आप ऐसा नहीं कर सकते कि कांस्टेंट के साथ आपने नेगेटिव ले लिया, ठीक है। यहाँ से सॉल्व कर लीजिए, माइनस से अगर आप मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, या पहले लिख लीजिए माइनस टू एक्स और यहाँ पे minus one and plus two, it will give you plus one less than equal to four. Two x उधर ले जाइए, टू एक्स उधर ले गए तो आपके पास क्या आ जाएगा, two x is greater than equal to minus three, two x is greater than equal to minus three. यहाँ से क्या आएगा, एक्स इज, देख सकते हैं minus x minus x minus two x minus one plus two one less than equal to four, यहाँ पे थ्री आ जाएगा, one minus four minus three, minus three उधर जाएगा तो टू एक्स हो जाएगा। तो एक्स आपका क्या आ रहा है, x is greater than equal to minus three by two, ठीक है। और आपने एक्स लिया क्या था, आपने एक्स लिया था माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में, और आपका आ क्या रहा है, x greater than equal to minus three by two. तो इस पार्ट से जो सॉल्यूशन, सॉल्यूशन पता है क्या होगा, इस पार्ट से सॉल्यूशन होगा इन दोनों का इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन कैसे लेंगे, देखिए x आपका माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में है और यहाँ से आया क्या आपका x greater than equal to minus three by two, minus three by two आपका होता है यहाँ पे, ठीक है। इस पॉइंट को यहाँ से दिस होल, ओके, और x आपका माइनस वन तक ही लाई कर रहा है, तो इस पार्ट से जो सॉल्यूशन आ जाएगा आपका x belongs to minus three by two to minus one, minus one पे ओपन, माइनस थ्री बाई टू पे क्लोज टू, ठीक है। एक तो ये सॉल्यूशन हो गया। सिमिलरली, सिमिलरली अगर आप x को सेकेंड रीजन से, अगर आप x लेते हैं सेकेंड रीजन से, तो उस केस में भी एक इनइक्वालिटी का साइन है इसमें, क्योंकि अलग से है, तो जो आपका सॉल्यूशन आएगा एक पॉइंट ना आके इंटरवल के फॉर्म में आएगा। थर्ड में भी ऐसा ही होगा, और जो फाइनल सॉल्यूशन आएगा आपका इन तीनों का क्या आ जाएगा, यूनियन, ओके। तो इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को आप सॉल्व करिएगा and try to answer it this in the comment box. जैसे कि ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है।
Mod of x minus one plus mod of x minus two less than equal to four. Okay, I think हमने एक क्वेश्चन डिस्कस किया था जिसमें इक्वालिटी का था, इनइक्वालिटी वाला कोई क्वेश्चन हमने डिस्कस नहीं किया था। Let's discuss this. देखिए इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, आप देख सकते हैं जैसा कि इस इनइक्वालिटी में राइट हैंड साइड में क्या है, फोर। फोर ना तो x माइनस वन और x प्लस टू का सम है ना ही डिफरेंस है। तो इसमें ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम क्या करते हैं, देखिए x माइनस वन जब जीरो होगा तो x की वैल्यू क्या आएगी, x इक्वल टू वन। ये वाला मॉड जब जीरो होगा किस पॉइंट पे जीरो होगा, x इक्वल टू टू पे। इन दोनों पॉइंट्स को आप मार्क कर लीजिए नंबर लाइन पे, वन एंड टू। ठीक है, अब ये दोनों पॉइंट इस नंबर लाइन को तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। Let's call them as first, second and third region. ठीक है, अब मैं क्या करूंगा, सपोज मैं x लूंगा सबसे पहले फर्स्ट रीजन से, फिर मैं x लूंगा सेकंड रीजन से, फिर मैं x लूंगा थर्ड रीजन से। इन तीनों पार्ट से जो सॉल्यूशन आएगा उन तीनों का हम यूनियन लेंगे, वही हमारा फाइनल सॉल्यूशन होगा। So let's see case first. Case first में x आपका, x आपका कहां से कहां तक बिलोंग करेगा, वन तक। ठीक है, केस फर्स्ट में x आपका माइनस इंफिनिटी से वन तक बिलोंग करेगा। ठीक है, जब x आपका वन से लेस है तो वन से लेस कोई भी नंबर ले लीजिए आप चेक करने के लिए। सपोज मैंने लिया x equal to zero. x equal to zero रखने पे मॉड देखिए, जो हमारा ओरिजिनल क्वेश्चन था उसमें जो मॉड का एक्सप्रेशन है वो देखिए, जीरो माइनस वन, पहला मॉड नेगेटिव बन रहा है, सेकेंड मॉड भी नेगेटिव, नेगेटिव साइन के साथ ओपन होगा। ठीक है, x इक्वल टू, तो जब भी आपका x वन से लेस होगा, ये दोनों के दोनों मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन है दोनों के दोनों नेगेटिव होंगे, तो ये, ये, ये mod, mod of x minus one किसके इक्वल होगा, minus of x minus one के equal. Similarly mod of x minus two किसके इक्वल होगा, minus of x minus two के इक्वल। जैसा कि मैंने आपको modulus inequality कराते समय बताया था कि जब भी आपका मॉड के अंदर का एक्सप्रेशन नेगेटिव हो तो मॉड, मॉड वाले एक्सप्रेशन को चेंज मत कीजिए, जो भी आपका कांस्टेंट टर्म है उसके साथ आप एक नेगेटिव साइन, नेगेटिव साइन लगा दीजिए। ठीक है, देखिए इस इनइक्वालिटी में दो मॉड वाले एक्सप्रेशन है, देखिए दोनों के दोनों नेगेटिव हैं, तभी मैं फोर के आगे इन फोर के आगे माइनस साइन लगा पाऊंगा। ठीक है, जैसा कि हमने इक्वालिटी में करा था। अब देखिए इसमें क्या है, इनइक्वालिटी, इनइक्वालिटी है तो मैं क्या करूंगा, बिल्कुल एज इट इज जैसा हम करते थे बेसिक वैसा ही करेंगे। X माइनस वन की जगह मैंने क्या लिखा, सॉरी x माइनस वन का मॉड क्या आ जाएगा, वन माइनस एक्स, क्योंकि x माइनस वन नेगेटिव होगा जब x आपका वन से लेस हो। This plus ये हो जाएगा टू माइनस एक्स, ठीक है। यहाँ पे साइन कैसा है, लेस देन इक्वल टू का, लेस देन इक्वल टू का साइन रहने दीजिए, इसको फोर रहने दीजिए। अब क्या करेंगे, बिल्कुल सिंपल, जैसा कि आप लीनियर इक्वेशन सॉल्व करते हैं वैसे ही देखिए, यहाँ पे क्या आया माइनस टू एक्स, यहाँ पे आया three less than equal to four, ठीक है। टू एक्स को उधर ले जाइए, टू एक्स को अगर आप उधर ले जाते हैं इस साइड क्या आ जाएगा आपका, two x will be greater than equal to minus one. यहाँ से क्या आया, x is greater than equal to minus one by two, ठीक है। इस पार्ट से आपका सॉल्यूशन क्या आया, x minus one by two से ग्रेटर है, और आपने x लिया क्या था माइनस इन्फिनिटी से वन के बीच में। इस पार्ट का जो सॉल्यूशन होगा देखिए, इस पार्ट से जो सॉल्यूशन आएगा देखिए, x आपने लिया था माइनस इन्फिनिटी से लेके वन तक, और यहाँ पे क्या आया x greater than equal to minus one by two. इन दोनों, इन दोनों पार्ट का इंटरसेक्शन क्या होगा, ये हो जाएगा। तो यहाँ से जो आपकी x की वैल्यू आएगी क्या आएगी, x belongs to minus one by two to one, minus one by two पे क्लोज, वन पे ओपन, ठीक है। फर्स्ट पार्ट से आपका ये सॉल्यूशन आया। Let's see case two. Case two में हम क्या करेंगे, केस टू में हम एज्यूम कर लेंगे कि केस टू में x आपका कहां से बिलोंग करेगा, वन से लेके टू तक। x belongs to one to two, one पे क्लोज टू पे ओपन। आपके मन में चल रहा होगा यहाँ पे मैंने क्लोज लिया, यहाँ पे ओपन लिया, तो जैसा मर्जी आप इंटरवल ले लीजिए, लेकिन एक पॉइंट एक बार ही इंक्लूड होगा। सपोज यहाँ पे मैं क्लोज कर देता तो यहाँ पे मुझे ओपन करना पड़ता वन पे, ठीक है। अब देखिए जब भी x आपका वन और टू के बीच में होगा, वन और टू के बीच में कोई एक नंबर ले लीजिए चेक करने के लिए। देखिए मैंने ले लिया x equal to one point five, x equal to one point five पे ये वाला जो मॉड है, पहला वाला मॉड क्या आएगा वन प्लस दूसरा वाला जो मॉड है वन पॉइंट फाइव माइनस टू क्या आया माइनस पॉइंट फाइव। तो आप देख सकते हैं सेकंड वाला मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन है ये नेगेटिव हो रहा है, पहले वाले मॉड में पॉजिटिव हो रहा है, तो ये वाला मॉड जो है एज इट इज रहेगा। सेकंड वाला मॉड इसको हम ओपन करेंगे विथ नेगेटिव साइन। अब देखिए फर्स्ट वाला मॉड जो है x माइनस वन के इक्वल हो जाएगा। सेकंड मॉड में क्या था, x mod of x minus two, क्योंकि x आपका वन और टू के बीच में लाई कर रहा है, ये अंदर मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन है नेगेटिव हो रहा है, it will open with negative sign, तो इसको टू माइनस एक्स कर दिया मैंने, यहाँ पे रहने दीजिए less than equal to four, ठीक है। अब देखिए ये नीचे थोड़ा सा रब कर देता हूं मैं, रुक जाइए, इसको साइड में बना देते हैं, रुक जाइए। देखिए तो यहां से क्या आ जाएगा, एक्स एक्स कट गया आपका, माइनस वन प्लस टू कितना होता है वन, वन फोर से लेस होता है क्या, हाँ जी, one is always less than four, ठीक है। तो इस पार्ट से जैसा कि मैंने आपको जब इक्वालिटी का क्वेश्चन कराया था उसमें भी मैंने बोला था जब भी ऐसा हो जाए, ये कब लेस होगा, x की चाहे कोई भी वैल्यू हो जाए, x की कोई भी रियल वैल्यू हो, हर वैल्यू के लिए x की वन हमेशा फोर से लेस होगा। तो इस पार्ट का सॉल्यूशन क्या आएगा, x belongs to close interval one to two, two पे ओपन। इस पार्ट से ये सॉल्यूशन आएगा। देखिए सेकेंड पार्ट में, केस सेकेंड में ये जो आपने लिया दिस एंड दिस, इन दोनों का इंटरसेक्शन करेंगे, वही इस पार्ट का सॉल्यूशन होगा। इस पार्ट से क्या आया, x belongs to one to two, close interval one to two. Second part से आपका ये सॉल्यूशन आया। फर्स्ट पार्ट से आपका क्या सॉल्यूशन आया था, x belongs to minus one to one. अब हम लेते हैं केस थर्ड, जब x आपका, जब x आपका टू से ग्रेटर होगा, जब x आपका टू से ग्रेटर होगा वन टू, जब x आपका टू से ग्रेटर होगा, x belongs to two to infinity, two पे क्लोज, ठीक है। इसके बीच में x आपका टू से ग्रेटर है, कोई भी एक वैल्यू ले लीजिए जो टू से ग्रेटर है, x इक्वल टू थ्री। अगर मैं x इक्वल टू थ्री रखता हूं, x इक्वल टू थ्री पे ये वाला जो मॉड है, फर्स्ट मॉड है, ये पॉजिटिव होगा, ये भी पॉजिटिव होगा, तो इस केस में दोनों के दोनों mod they will open with positive. Mod of x minus one किसके इक्वल होगा, x माइनस वन के। मॉड ऑफ x माइनस टू किसके इक्वल होगा, x माइनस टू के। क्यों? क्योंकि दोनों एक्सप्रेशन पॉजिटिव है, ठीक है। तो इस केस में अगर आप सॉल्व करते हैं तो आपका क्या आएगा, देखिए x minus one plus x minus two less than equal to four, यहां से two x is less than equal to seven आ गया, x is less than equal to seven by two. देखिए आपने लिया था x टू से बड़ा और आपका क्या आ गया x सेवन बाई टू से लेस। इस, इस पार्ट से, थर्ड पार्ट से क्या सॉल्यूशन आएगा, इन दोनों का इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन क्या आ जाएगा, x आपका टू और सेवन बाई टू के बीच में लाई करेगा। देखिए इंटरसेक्शन आप ले सकते हैं। इस केस में टू से इंफिनिटी तक अगर मैं ड्रॉ करता हूं, देखिए x आपका जो है ये टू, टू पे क्लोज था, टू टू इंफिनिटी, और आपका क्या आया, x आपका सेवन बाई टू से, सेवन बाई टू से लेस आया, ठीक है। इन दोनों पार्ट का अगर आप इंटरसेक्शन लें तो क्या आ रहा है, देखिए दिस एंड दिस, ठीक है। तो थर्ड पार्ट से केस थर्ड में क्या सॉल्यूशन आया आपका, x belongs to two to seven by two both close, ठीक है। केस सेकेंड में आपका क्या सॉल्यूशन आया था, देखते हैं। देखिए केस सेकेंड में आपका सॉल्यूशन आया था x belongs to one to two, close interval one to two. Case second में आपका सॉल्यूशन आया x belongs to close interval one to two, और केस फर्स्ट से आपका क्या सॉल्यूशन आया था, केस फर्स्ट से आया था आपका, देखिए x belongs to minus one by two two to one.
ओके, फाइनल जो आपका सॉल्यूशन होगा, फाइनल सॉल्यूशन क्या होगा आपका, इन तीनों का यूनियन। आपने क्या लिया था, x या तो फर्स्ट रीजन से बिलोंग करता है या सेकंड से या थर्ड से, तो इन तीनों का यूनियन हो जाएगा। ठीक है, फाइनल सॉल्यूशन क्या होगा आपका, x बिलोंग्स टू, देखिए माइनस वन बाई टू से यहाँ पे वन तक है, वन से टू तक है, फिर यहाँ पे टू भी कंबाइंड है सेवन बाई टू तक। आप लिख सकते हैं x belongs to minus one by two to one union, इस पे क्लोज है यूनियन, फिर यहाँ पे one to two open union two to seven by two. आप देख सकते हैं ये कंटिन्यूअस इंटरवल बन रहा है, या आप कह सकते हैं x belongs to minus one by two to seven by two. यही आपका सॉल्यूशन आ गया उस इनइक्वालिटी का। इनइक्वालिटी क्या थी आपके पास, x माइनस वन का मॉड प्लस x माइनस टू का mod is less than equal to four. आप देख सकते हैं इस इंटरवल में, इस इंटरवल में से आप कोई भी वैल्यू चूज कर लीजिए, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करेगा। कोई भी वैल्यू चूज कर लीजिए आप, जैसे कि seven by two x equal to three choose कर लीजिए आप। देखिए थ्री माइनस वन का मॉड प्लस थ्री माइनस टू का मॉड, यहाँ से क्या आया three equal to two plus one three, और थ्री क्या है फोर से लेस है। ठीक है, सिमिलरली आप x इक्वल टू जीरो रखते हैं तब भी सेटिस्फाई करेगा। देखिए यहाँ से वन आया, यहाँ से आया two, one plus two three, three is less than four. Okay, तो ये आपका फाइनल सॉल्यूशन आ गया। ठीक, तो ऐसे ही हम इनइक्वालिटी बेस्ड अगर क्वेश्चन आए जिसको हम Triangular Inequality में Triangular Inequality से सॉल्व नहीं कर सकते, उन, उन क्वेश्चंस को आप बिल्कुल बेसिक से करेंगे। ठीक है, अच्छा यहाँ तो बेसिक से करेंगे, एग्जाम टाइम में, एग्जाम टाइम में आपके पास चार ऑप्शन होंगे। अगर एमसीक्यू आया इस पे चार ऑप्शन होंगे, अगर Triangular Inequality से नहीं हो रहा चार ऑप्शन होंगे, तो उन चारों ऑप्शंस में से आप सपोज आपको इंटरवल के फॉर्म में दे दिया, suppose this x belongs to minus seven by two to one by two, ठीक है, और मान लीजिए सेकंड ऑप्शन है आपका ये x belongs to one to two, third option मान लीजिए आपका ये है x belongs to five to seven, and D option x belongs to suppose two to seven. तो इन सब में क्या करेंगे आप, जैसे कि चार ऑप्शन आपको दिख रहे हैं, फर्स्ट ऑप्शन की बात करें अगर हम, तो इसमें से इस पूरे इंटरवल में से कोई एक पॉइंट चूज कर लीजिए, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रहा है तो, तो ठीक है, नहीं तो नहीं। सिमिलरली इन सब के साथ भी कर सकते हैं। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आया एमसीक्यू बेस्ड तो आप ऑप्शन से एलिमिनेट करके भी कर सकते हैं, बेसिक से करने की जरूरत नहीं है। ठीक है, अब जैसा कि हमने आपको, मैंने आपको बोला था कि अगर Triangular Inequality पे क्वेश्चन नहीं आता बिल्कुल बेसिक से कर सकते हैं आप, या तो आप ग्राफिकली कर सकते हैं। Now let's see how to solve these questions graphically. ठीक है, देखिए।
सपोज आपको दे रखा है mod of x equal to four, you have to find the values of x for which mod of x equal to four। तो देखिए इसको मैं मान लेता हूं y equal to mod x और y फोर के भी इक्वल है। मॉड x का ग्राफ आपको पता है, देखिए मॉड x का ग्राफ पता है आपको, x मॉड x में ये जो एक्सप्रेशन है मॉड के अंदर कहाँ जीरो होता है, x इक्वल टू जीरो पे। तो ये वाला पॉइंट मैंने ले लिया x equal to zero, this is your x axis, this is your y axis, ठीक है। तो मॉड x का ग्राफ बनाइए सबसे पहले। मॉड x का ग्राफ कैसे बनाएंगे आप, जीरो के लेफ्ट में एक लाइन ड्रॉ करिए और जीरो के राइट में एक लाइन ड्रॉ करिए, और ये दोनों लाइन्स एक दूसरे के परपेंडिकुलर होनी चाहिए। These two, these both lines represent the graph of y equal to mod x, ठीक है। ये y equal to mod x का ग्राफ आपने बना लिया, ठीक। अब y किसके इक्वल है, y फोर के भी तो इक्वल है ना। y equal to four line कहाँ, y equal to four line का ग्राफ कैसे बनाएंगे आप, y equal to four, this is your line y equal to four, ठीक है। तो देखिए ये y equal to four line इस मॉड x के ग्राफ को कितने पॉइंट्स पे इंटरसेक्ट कर रही है, टू पॉइंट्स पे। तो इस केस में इन दोनों पॉइंट्स के जो भी x कोऑर्डिनेट होंगे वही आपका सॉल्यूशन हो जाएगा इसका। देखिए y equal to four line, तो यहाँ पे ये पॉइंट क्या आया, फोर कॉमा फोर, ठीक है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस फोर कॉमा फोर। इन दोनों पॉइंट्स के x कोऑर्डिनेट जो भी होंगे वही आपका सॉल्यूशन हो जाएगा। तो इस केस में आप देख सकते हैं x किसके इक्वल आ रहा है, माइनस फोर और फोर के इक्वल, ठीक है, क्लियर। अच्छा ये तो इक्वालिटी थी, थोड़ा सा इसमें मूव ऑन करते हैं। देखिए सपोज आपको दे रखा है mod of x minus two equal to four, इसको आप ग्राफिकली कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए जैसा कि मैंने आपको बताया था mod of x minus two का ग्राफ अगर आपको बनाना है, सबसे पहले देख लीजिए ये मॉड किस पॉइंट पे जीरो हो रहा है, x इक्वल टू टू पे y जीरो हो रहा है, तो x equal to two point में मार्क कर देता हूँ, ठीक। टू के लेफ्ट में, टू के लेफ्ट में एक लाइन ड्रॉ करिए और टू के राइट में एक लाइन ड्रॉ करिए, ठीक है। ये वाला जो ग्राफ होगा, ये वाली जो लाइन है, इसकी इक्वेशन क्या होगी, इस लाइन की इक्वेशन होगी y equal to x minus two, ठीक है। और इस वाली लाइन की इक्वेशन होगी y equal to two minus x, ठीक है। और आपको क्या दे रखा है, ये तो आपने y equal to mod of x minus two का ग्राफ बना लिया, और y equal to फोर भी आपको दे रखा है। y equal to four line कहाँ से पास करेगी, it will pass through, suppose ये आपके पास x एक्सिस है, this is your x sorry y axis, तो y इक्वल टू फोर आप यहाँ ड्रॉ कर लीजिए, this is y equal to four, ये आपका x एक्सिस है, ठीक है। तो ये line y equal to four इन इस इसके ग्राफ को mod of x minus two के ग्राफ को कितनी बार कट कर रही है, दो बार।
तो अगर आपसे पूछा जाए find the number of solutions of this, तो ये, ये line y equal to four mod of x minus two के ग्राफ को जितनी बार कट करेगी उतने ही सॉल्यूशन होंगे। कितनी बार कट कर रही है देखिए, एक इस पॉइंट पे, एक इस पॉइंट पे, और इन दोनों पॉइंट्स के जो भी x कोऑर्डिनेट होंगे वही आपका क्या आ जाएगा, सॉल्यूशन। देखिए y इक्वल टू फोर रखिए यहाँ पे, तो क्या आ गया, पॉइंट क्या आ गया, y इक्वल टू फोर रखेंगे तो x क्या आ जाएगा, सिक्स। यहाँ पे रख दीजिए y इक्वल टू फोर, तो x क्या आ जाएगा आपका, x आ जाएगा इस केस में आपका माइनस टू। तो ये दोनों, ये दोनों ही आपके सॉल्यूशन आ जाएँगे, x equal to minus two and six, यही दोनों आपके सॉल्यूशन आ जाएँगे। ठीक है, आई होप, uh, ऐसा कोई क्वेश्चन आएगा तो आप ग्राफिकली भी कर सकते हैं। अच्छा, ये तो हमने बात करी इक्वालिटी की। Now let's move on and let's talk about how to solve inequality through graph. ठीक है, देखते हैं। सपोज आपको दे रखा है mod of x minus five, okay, is, uh, let's say less than equal to four. ठीक है, अब देखिए सबसे पहले मैं क्या करता हूं, सबसे पहले मैं ग्राफ बना लेता हूं। इसको मैं एज्यूम कर लेता हूं y equal to this, okay, y equal to mod of x minus five का ग्राफ बनाइए आप। Y equal to mod of x minus five का जब मैं ग्राफ बनाऊंगा तो ये देखिए, ये x एक्सिस, ये आपका y एक्सिस, ये वाला मॉड किस पॉइंट पे जीरो होगा, x इक्वल टू फाइव पे। X इक्वल टू फाइव मैंने मार्क कर दिया, फाइव के लेफ्ट में एक लाइन ड्रॉ करिए, फाइव के राइट में, फाइव के लेफ्ट में जो लाइन होगी इसकी इक्वेशन क्या होगी, y equal to x minus five. Okay, the equation of this line will be y equal to x minus five, और इसके लेफ्ट में जो लाइन आपने ड्रॉ करी है इसकी इक्वेशन होगी y equal to five minus x. Okay, अब देखिए, और ये तो आपने mod of x minus five का ग्राफ बना लिया। अब यहाँ पे इनइक्वालिटी है, सबसे पहले इनइक्वालिटी को भूल जाइए, y equal to four line draw करिए। Y equal to four अगर मैं ड्रॉ करता हूं, देखिए y equal to four अगर मैं ड्रॉ करता हूं तो देखिए ये वाला, ये वाली जो लाइन है y equal to five minus x, y axis पे क्या होता है, x जीरो होता है, y एक्सिस पे x जीरो होता है, तो ये वाला जो पॉइंट आएगा आपका, ये वाला, इसके कोऑर्डिनेट क्या होंगे, जीरो कॉमा फाइव, तो ये फाइव यूनिट्स पे है तो इसके नीचे ही होगा x इक्वल टू फोर, तो यहाँ पे this will line will pass through, इसके नीचे से पास करेगी ये वाली लाइन।
y equal to four line draw कर दी आपने ये, ठीक। ये कौन सी लाइन है, y equal to four, ठीक है। अब देखिए ये लाइन इस mod of x minus five के ग्राफ को कितनी बार कट कर रही है, दो बार। तो आप क्या बोलेंगे, कितने सॉल्यूशन होंगे, दो सॉल्यूशन। और सॉल्यूशन होंगे कौन से, देखिए, और इस केस में, इस केस में सॉरी इनइक्वालिटी है तो इंटरवल के फॉर्म में होगा। देखिए यहाँ पे ओरिजिनल क्या है आपके पास, ओरिजिनल क्वेश्चन में inequality, y is less than equal to four, y four से आपका ग्रेटर नहीं होना चाहिए, y या तो फोर हो, इसका क्या मतलब होता है, या तो y लेस देन फोर हो और y equal to four हो, ठीक है। अगर यहाँ पे सिर्फ इक्वल टू होता तो दो सॉल्यूशन क्या आते हैं आपके पास, यहाँ पे अगर आप चार रखते हैं, y equal to four रख देते हैं तो x क्या आ जाता, नाइन एंड फोर। यहाँ पे अगर आप फोर रख देते तो क्या आ जाता, यहाँ पे अगर आप y equal to four रख दें तो x क्या आ जाएगा, वन, ठीक है। अगर सिर्फ सिर्फ इक्वालिटी होती तो आपका सॉल्यूशन क्या आता, x mod of x minus five equal to four होता सिर्फ, तो आपका सॉल्यूशन क्या आ जाता, x equal to nine and x equal to one, as you can see one and nine, ठीक है। और इस केस में क्या है, लेस देन, लेस देन में क्या होगा, y four से बड़ा नहीं हो सकता, या तो चार या चार से छोटा। देखिए इस केस में क्या करेंगे हम, देखिए ये वाला रीजन देखिए आप, इन दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या है, ये वाला वन से नाइन तक, और जो आपका y है चार से बड़ा नहीं हो सकता, चार से लेस ही होगा। इस केस में ये वाला रीजन देखिए, सॉरी ये जब भी आपका x आपका वन और नाइन के बीच में होगा तभी आपका, जब भी x आपका वन और नाइन के बीच में लाई करेगा तभी तभी mod of x minus five less than equal to four होगा। देखिए इसको मैं सेपरेटली बना के दिखाता हूं आपको। देखिए ये ग्राफ था आपका, देखिए ये वाला जो ग्राफ था आपका, this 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 this, ये ग्राफ था mod of x minus five का। और सपोज, और ये लाइन इस, और सपोज ये लाइन है y इक्वल टू फोर, ठीक है। मॉड का ग्राफ आपका ये था, y equal to four line ये है। आपको, आपको x की वो वैल्यूज चाहिए जिसके लिए mod of x minus five चार के या तो इक्वल हो या लेस हो। देखिए चार के इक्वल तो इन दोनों पॉइंट पे होगा, लेस कहाँ हो रहा है, इन दोनों पॉइंट्स के नीचे। तो आप क्या कहेंगे, जब भी x आपका, जब भी आपका x वन और नाइन के बीच में लाई करेगा, जब भी x आपका ये वाला पॉइंट, इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट होंगे one comma four and nine comma four. देख लीजिए जब भी x आपका वन और नाइन के बीच में लाई करेगा तभी आपका मॉड x का ग्राफ देखिए, मॉड x का ग्राफ देखिए वन और नाइन के बीच में जब भी x लाई करेगा मॉड x का ग्राफ इसके नीचे है। और जब आपका x वन से ग्रेटर है, वन से सॉरी वन से लेस है या नाइन से ग्रेटर है, तो उस केस में क्या हो रहा है आपका, देखिए जब आपका x 1 और 9 के बीच में लाई कर रहा है, उस केस में आप क्लियरली देख सकते हैं mod of mod of x minus five, sorry mod of x minus five, mod of x minus five, ये पोर्शन पिंक वाला, ये y equal to four line से नीचे है, ठीक है। और जब आपका x देख सकते हैं आप क्लियरली इसमें वन, x जब आपका 1 से छोटा है या फिर नाइन से, 9 से बड़ा है, उस केस में क्या हो रहा है आपका मॉड का ग्राफ देखिए यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक, उस केस में mod of x minus five आपका y इक्वल टू फोर से बड़ा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे आप, जब आपका x माइनस इन्फिनिटी से 1 के बीच में होगा या फिर 9 टू इन्फिनिटी के बीच में होगा, तब आपका mod of x minus five four से ग्रेटर होगा। ओके, आप ग्राफिकली भी देख सकते हैं। Clear, I think this is clear. अब let's move on to move on to the questions involving two mod expression. उनको हम ग्राफिकली कैसे सॉल्व करते हैं देखिए। सपोज आपको दे रखा है mod of x plus one plus mod of x minus two equal to four. Suppose आपको ये दे रखा है और इसको अगर आप ग्राफिकली सॉल्व करना चाहें तो कैसे करेंगे देखिए। ये वाला मॉड किस पॉइंट पे जीरो होगा, x equal to minus one. ये वाला मॉड मॉड किस पॉइंट पे जीरो होगा, x इक्वल टू टू पे, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट्स माइनस वन एंड टू इस पूरी नंबर लाइन को तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। Let's call them as first, second and third region. अब देखिए जब भी आपका x, जब भी आपका x माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन के बीच में लाई करेगा, ठीक है, तो क्या होगा, ये दोनों के दोनों मॉड नेगेटिव साइन के साथ ओपन होंगे, या आप कह सकते हैं इस मॉड के अंदर जो एक्सप्रेशन है ये नेगेटिव होगा, इस मॉड के एक्सप्रेशन अंदर जो एक्सप्रेशन है एक्स माइनस टू ये भी नेगेटिव होगा, ठीक है। तो इन दोनों को नेगेटिव, इसको मान लीजिए सपोज y इक्वल टू दिस, ठीक है। तो ये एक्सप्रेशन क्या होगा, y इक्वल टू, जब भी आपका x फर्स्ट रीजन से बिलोंग करेगा तो y किसके इक्वल आएगा आपके, ये मॉड क्या आ जाएगा, it will open with negative sign, ये वाला मॉड भी नेगेटिव साइन के साथ ओपन होगा, इसको मैं लिख देता हूँ टू माइनस एक्स। सिंप्लीफाई करेंगे क्या आ जाएगा देखिए, minus two x, okay, plus one, ठीक है। जब भी x आपका माइनस वन से लेस हो रहा है, y किसके इक्वल है इस केस में, minus two x plus one. अभी इसको फोर को भूल जाइए, y किसके इक्वल है, minus two x plus one. अब देखिए ग्राफ बनाते हैं इसका।
ये आपका x axis, this is your y axis, ठीक है। जब भी आपका x माइनस वन से लेस है, माइनस वन मार्क कर देता हूँ मैं, देखिए suppose this point is minus one, जब भी x आपका माइनस वन से लेस है, ये फंक्शन का ग्राफ क्या है, y equal to minus two x plus one के इक्वल है, या आप कह सकते हैं y plus two x equal to one, ठीक। देखिए जब भी x आपका माइनस वन से लेस है, y प्लस टू एक्स आपका वन के इक्वल है, इसका ग्राफ बना लीजिए। यहाँ पे, यहाँ पे देखिए जब आपका x जीरो होगा, y किसके इक्वल होगा, वन के इक्वल। x जब जीरो होगा, y वन के इक्वल होगा, जीरो वन, तो एक पॉइंट ये आ गया, ठीक है। और इस केस में y जब जीरो होगा, x क्या आ जाएगा आपका, y को जीरो कर लीजिए, x आ जाएगा आपका वन बाई टू, ओके। इस लाइन का ग्राफ कैसा होगा, इस लाइन का ग्राफ देखो ऐसा होगा, इन दोनों पॉइंट से पास करेगा, लेकिन x आपका माइनस वन तक ही है, तो इट विल द ग्राफ, ये जो ग्राफ है आपका समथिंग लाइक ऐसा होगा, देखिए ऐसा ऐसा ऐसा, it will go like this, ठीक है। लेकिन आपको इस केस में x लिमिट कर रखा है, माइनस वन से बड़ा नहीं होना चाहिए। ये जो ग्राफ है इसके आगे आप कंटिन्यू नहीं करेंगे, इसके आगे रब कर दीजिए, ओके। देखिए इसका ग्राफ ऐसा होगा, ऐसा समथिंग लाइक दिस, ओके। इसके बाद, इसके बाद जब भी x आपका माइनस वन और टू के बीच में होगा, केस टू, जब x आपका माइनस वन और टू के बीच में होगा, उस केस में ये वाला मॉड जो है, फर्स्ट वाला मॉड जो है, it will open with positive sign और ये नेगेटिव साइन के साथ ओपन होगा। इस केस में एक्सप्रेशन क्या आएगा आपका, y equal to x plus one plus two minus x आया। देखिए यहाँ से x x कट गया। जब x आपका माइनस वन और टू के बीच में है तो y किसके इक्वल आ रहा है, y इक्वल टू थ्री के इक्वल आ रहा है। देखिए माइनस वन ये ले लीजिए और ये टू। जब भी आपका x माइनस वन और टू के बीच में है, y आपका किसके इक्वल आ रहा है, y इक्वल टू थ्री के इक्वल आ रहा है। यहाँ से बना दीजिए थ्री, ठीक है। ये वाला पॉइंट कौन सा होगा, this line is y equal to three, okay. अब जब x आपका थर्ड केस में देखिए, थर्ड केस में क्या होगा, जब x आपका टू से ग्रेटर है, टू से ग्रेटर है तो दोनों के दोनों मॉड वाले एक्सप्रेशन पॉजिटिव साइड के साथ ओपन होंगे। इस केस में फंक्शन क्या बन रहा है आपका, y equal to two x minus one. जब आपका x, x टू से ग्रेटर है तो इस लाइन, इस लाइन, तो ये, ये जो फंक्शन है, ये जो आपके पास मॉड का एक्सप्रेशन दिख रहा है, मॉड इक्वेशन, ये इसमें कन्वर्ट हो जाएगी y equal to two x minus one. ये लाइन ड्रॉ कर लीजिए। देखिए यहाँ पे अगर x इक्वल टू जीरो रखते हैं, y क्या आ गया, माइनस वन।
और y equal to zero रख देता हूं, x क्या आ जाएगा one by two, x equal to one by two यहाँ होगा समथिंग लाइक दिस। तो ये लाइन, इस लाइन की इक्वेशंस ऐसी होगी, बिल्कुल ऐसी, something like this. This line will pass through this point, लेकिन आपको क्या चाहिए, x क्या दे रखा है, x ग्रेटर देन टू, तो x ग्रेटर देन टू पे ये ऐसे जाएगी, समथिंग लाइक दिस, ठीक है। तो ये क्या बन गया, पूरा ग्राफ बन गया राइट लेफ्ट हैंड साइड का, और, और, और सॉरी, और आपको क्या दे रखा है यहाँ पे राइट हैंड साइड में, y जो है आपका फोर के भी इक्वल है, y इक्वल टू थ्री ये पॉइंट था, y इक्वल टू फोर इसके ऊपर होगा, लाइन ड्रॉ कर लीजिए, this is your line y equal to four. आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं ये लाइन y इक्वल टू फोर, ये जो ग्राफ बना मेरा, this, this and this, this whole is representing the graph of y equal to mod of x, x plus one plus mod of x minus two, okay. और y इक्वल टू फोर मैंने ड्रॉ कर दिया। ये लाइन आप देख सकते हैं कितने पॉइंट पे कट कर रही है इसके ग्राफ को, दो पॉइंट पे, ठीक है। y equal to four, y equal to four, अगर आप, अगर आपको पूछा जाए कि कितने नंबर ऑफ सॉल्यूशन होंगे तो दो होंगे, और कौन-कौन से देखिए, ये जो जब केस थर्ड में जब आपका x टू से ग्रेटर था तो इक्वेशन क्या थी, y equal to two x minus one, इसे लिख लीजिए y equal to two x minus one. यहाँ पे y इक्वल टू फोर रखिए आप, क्या आ गया x फाइव बाई टू के इक्वल, ओके। और जब आपका x माइनस वन से लेस था तो ये एक्सप्रेशन किसमें रिड्यूस हुआ था, ये एक्सप्रेशन रिड्यूस हुआ था आपका minus two x plus one में। यहाँ लिख लीजिए y plus two x equal to one. यहाँ पे अगर आप रखेंगे y को फोर रखते हैं, x आपका क्या आ रहा है minus three by two, minus three by two comma four, okay. और आपको याद होगा ये क्वेश्चन हमने जब बिल्कुल बेसिक से किया था विदाउट ग्राफ, तो यही दोनों सॉल्यूशन आए थे minus three by two and five by two. So there are two solutions and two solutions and, uh, and the value of x is equal to minus three by two and five by two. So, so verify हो गया कि ठीक ही आया है। लेकिन देखिए ये जो मैं बता रहा था इतना डिटेल में बताया मैंने, ये मैं बताते समय मुझे इतना टाइम लगा। एग्जाम में अगर इस पे क्वेश्चन आ जाता है तो आप जल्दी कर सकते हैं। एक दो क्वेश्चंस और आप लेके अपने आप एक्सप्रेशन लेके अगर आप ग्राफिकली सॉल्व करते हैं तो आपका थोड़ा सा, थोड़ा सा आपका इमेजिनेशन अच्छा होगा और कमांड अच्छा होगा मॉड में, okay. So will, will discuss, discuss questions related to mod in the next class. Till then, thanks for watching. Have a nice day. Like my video. Thank you.